मकान या ज़मीन की रजिस्ट्री से संबंधित नियमों में इस वर्ष कुछ परिवर्तन किए गए हैं, तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि रजिस्ट्री आखिर होती क्या है। तो इंडिया में रजिस्ट्री एक कानूनी प्रक्रिया है। कोई भी Property खरीदने पर उसका जो ओनरशिप होता है, यानी कि जो मालिकाना हक होता है, वो सेलर से बायर को, यानी कि विक्रेता से क्रेता को ट्रांसफ़र करवाना ही रजिस्ट्री कहलाती है। मतलब Property के पेपर पर उसके विक्रेता मालिक का नाम हटाकर क्रेता का नाम दर्ज कराना ही रजिस्ट्री कहलाती है और इसी के आधार पर ज़मीन या मकानों को ख़रीदा या बेचा जाता है। इसके बाद हम ये जान लेते हैं कि मकान या ज़मीनों की रजिस्ट्री से जुड़े जो पहले के नियम थे वो क्या थे। तो वो कुछ इस प्रकार से थे कि ज़मीन की जो कीमत है उसके टोटल अमाउंट का ट्वेंटी थाउजेंड ही विक्रेता कैश यानी कि नगद के रूप में प्राप्त कर सकता था और बाकी के अमाउंट को बैंक के माध्यम से प्राप्त कर सकता था। और दूसरा ये कि रजिस्ट्रेशन करवाने के दौरान रजिस्ट्रार ऑफिस में दोनों ही पार्टीज़ यानी कि क्रेता और विक्रेता की उपस्थिति अनिवार्य थी और रजिस्ट्री करने से पहले रजिस्ट्रार विक्रेता से पूछता था कि वो जो Property बेच रहा है उसकी कीमत उसने प्राप्त कर ली है या नहीं और किस माध्यम से प्राप्त की है। इसके बाद विक्रेता को रजिस्ट्रार को मात्र इतनी ही जानकारी देनी होती थी कि जो ज़मीन वो बेच रहा है उसके टोटल अमाउंट का बीस हज़ार रुपये कैश और बाकी के पैसे अकाउंट में रिसीव कर लिए हैं। और इसके तुरंत बाद ज़मीन की रजिस्ट्री हो जाती थी और ज़मीन की ख़रीद फरोख्त की प्रक्रिया पूरी हो जाती थी। लेकिन 2023 में रजिस्ट्री से संबंधित इन नियमों में थोड़े परिवर्तन किए गए हैं, जिसमें से पैसों के आदान प्रदान का जो नियम है वो बिल्कुल पहले की तरह ही है, यानी कि अभी भी Property के टोटल अमाउंट का बीस हज़ार रुपये ही विक्रेता नगद के रूप में प्राप्त कर सकता है और बाकी का अमाउंट क्रेता विक्रेता के अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगा। यहाँ पर संशोधन ये किया गया है कि पहले क्रेता अपने किसी रिश्तेदार या मित्र के माध्यम से भी विक्रेता के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। आज की डेट में पैसों का लेन देन सिर्फ क्रेता और विक्रेता के बीच में ही होना चाहिए, किसी और के अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र नहीं किए जा सकते, यानी कि क्रेता को अपने अकाउंट से ही विक्रेता के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने होंगे और विक्रेता भी किसी और के अकाउंट में पैसे रिसीव नहीं कर सकता। विक्रेता अपने ही अकाउंट में पैसे प्राप्त कर सकेगा। और यदि कोई अपनी पत्नी या बच्चों के नाम पर Property खरीदता है, ऐसे में उसे प्रूफ करना होगा कि अमुक महिला उसकी पत्नी है, जिसके लिए वो वोटर आईडी कार्ड या मैरिज का मैरिज सर्टिफिकेशन जैसे प्रूफ दिखा सकता है। उसके बाद ही विक्रेता अपने अकाउंट में पैसे प्राप्त कर सकेगा।
दूसरा संशोधन ये किया गया है कि अब सिर्फ विक्रेता से ये सवाल नहीं किया जाएगा कि वो जो ज़मीन या Property बेच रहा है उसकी कीमत उसने प्राप्त कर ली है या नहीं, बल्कि अब विक्रेता को इसका प्रूफ भी देना होगा जो कि पहले उसे नहीं देना होता था। यानी कि उसने बैंक में जिस भी माध्यम या मोड से पैसे प्राप्त किए हैं, जिस भी अकाउंट में पैसे प्राप्त किए हैं, उसका एक प्रूफ उसे देना होगा, तभी ज़मीन की रजिस्ट्री की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो ज़मीन और मकानों की रजिस्ट्री से संबंधित नियमों में ये दो महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए हैं जिसके बारे में जानकारी होना आवश्यक है।